नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करता है चैनल Study with RSM। आज दोस्तों इस वीडियो में अपन सीखेंगे Gyan Sankalp portal के बारे में। Gyan Sankalp portal है क्या, यानी विद्या के अंदर, यानी विद्यालय में अगर आप किसी प्रकार से दान करना चाहो तो उसके लिए Gyan Sankalp portal online portal बना दिया गया है। जैसे ही आप इसको गूगल पे सर्च करो Gyan Sankalp portal तो आपका ये ओपन हो जाएगा और शाला दर्पण पोर्टल से भी डायरेक्ट इसको लिंक किया गया है, तो शाला दर्पण पोर्टल पे भी जाके आप इसको कर सकते हो। जैसे ही Gyan Sankalp portal पे जाओगे तो इस प्रकार से ऑप्शन आपको दिखाई देंगे और स्टार्टिंग के अंदर यहाँ आपको जो दिखाई दे रहा है कि get 50% tax exemption under section eighty G, यानी कि आपको जो भी इसमें डोनेट करते हो उसका आपको 50% जो है राशि वो आपको अस्सी जी के तहत आपको छूट मिलेगी। अस्सी जी के तहत जो छूट मिलने वाले income tax की धारा अस्सी जी के अंतर्गत जो छूट मिलती है उसके अंदर दो प्रकार से छूट होती है, एक सौ प्रतिशत छूट और एक अस्सी पचास प्रतिशत की छूट। तो यानी कि 50% डोनेशन वाली ये जो संस्था बनाई गई है गवर्नमेंट की तरफ से, इसमें जो है डोनेट करने के जो तरीके हैं वो आपको नीचे यहाँ पर दिखाई देंगे। तो ये आप देखिए, यहाँ पर देखिए आप इसके तरीके जो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले कि अडोप्ट टू स्कूल, सबसे पहले स्कूल अडोप्ट करके भी आप इसमें डोनेट कर सकते हो, आपका खुद का कोई प्रोजेक्ट बनाकर, या फिर कोई प्रोजेक्ट गवर्नमेंट का चल रहा है उसको सपोर्ट करके, या फिर कंट्रीब्यूट टू मुख्यमंत्री विद्यादान कोष, यानी कि जिसके तहत आप विद्यादान कोष के अंदर दान करने के बाद में सरकार उस प्रोजेक्ट का पैसा स्कूलों में लगाए, या फिर डोनेट टू स्कूल। तो सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाला ऑप्शन है वो ये है डोनेट टू स्कूल, क्योंकि इसमें आप डायरेक्ट अपना पैसा स्कूल को डोनेट कर सकते हो और स्कूल के खाते में चला जाएगा। उसके बाद में वो पैसा है जो आपके उससे स्कूल जो है S M S D M C S M C के थ्रू वो पैसा विकास में लगता है। तो सबसे पहले दोस्तों इसके अंदर आपको करना क्या होता है, इसमें जो करने के लिए दो तरीके हैं इसके आपको, तो वो दोनों तरीके मैं आपको बताने जा रहा हूँ। और नीचे इसमें कुछ और गाइडलाइन दी है, इनके बारे में आप पढ़ सकते हो। जैसे ये स्कूल प्रोजेक्ट के बारे में बताया गया है, कहाँ कहाँ क्या हो रहा है इसके बारे में पूरा इसके अंदर बताया गया है, ताकि स्कूल डेवलपमेंट हो सके। और यहाँ आपको इससे संबंधित ऑर्डर्स आप पढ़ सकते हो। और अगर आप डायरेक्ट नहीं करना चाहो तो इस पैसे को आप मतलब डायरेक्ट मतलब ऑफलाइन करना चाहो, ऑनलाइन नहीं करना चाहो तो उसके लिए भी इसमें प्रावधान किए गए हैं। तो अब जैसे इसमें रिसेंट टू डोनर, यानी कि आज जिन्होंने डोनेट किया है उनका नाम इसमें इस प्रकार से एक पैरेलल रूप से चलता रहता है, इसमें आप देख सकते हो। और आप अगर डोनेट करो तो इसके अंदर आपका नाम भी शो होता है। और डोनेट करने का जो दस दस रुपये से लेके दोस्तों कितने रुपये तक ही आप यहाँ पर कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको फटाफट बिना समय गवाए बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको जैसे इस पे आप डोनेट कर रहे हो तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। डोनेट टू स्कूल पे आप जाओगे तो यहाँ पर स्कूल का जो है सिलेक्शन करना है आप। तो दोस्तों स्कूल का चूज़ करने, जैसे आप स्कूल का चूज़ डायरेक्ट बिना रजिस्ट्रेशन के करते हैं तो अभी इसका जो किया गया है डायरेक्ट अगर करेंगे तो इस प्रकार प्रोसेस से करेंगे, लेकिन अभी इसको रजिस्ट्रेशन करने के बाद में यानी कि आप गेस्ट लॉगिन से नहीं कर सकते। इसके लिए आपको राइट साइड के अंदर जो तीन लाइनें दिखाई दे रही है इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ सबसे पहले ऑप्शन के अंदर आप देखिए रजिस्टर एंड लॉगिन, और कुछ नीचे इसमें फीचर्स दिए गए हैं उसको आप देख सकते हो। और ऑफलाइन ऑनलाइन वाला जो मैंने आपको बता रहा था वो ये प्रोसेस इंडियन सिटीजन ऑफलाइन और फॉरेन सिटीजन ऑफलाइन के लिए दोनों प्रकार से ऑप्शन यहाँ है। यहाँ पर कुछ सर्कुलर्स ऑर्डर्स दिए गए हैं इससे संबंधित, और इसके बाद में आप रजिस्टर, तो सबसे पहले आपको करना होता है रजिस्टर, जो मैंने पहले ही वीडियो बना दिया है इस चैनल पे आपको उपलब्ध है, लेकिन दोबारा इसको मैं बता रहा हूँ। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले ये अक्षरों में लिखा हुआ है रेड अक्षरों के अंदर कि कृपया राजस्थान का कोई भी राजकीय विद्यालय यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नहीं बनाए। विद्यालय के कार्मिक व्यक्तिगत रजिस्ट्रेशन कर डोनेट टू स्कूल लिंक पर विद्यालय को डोनेट करें। Gyan Sankalp portals आंतरिक रूप से शाला दर्पण से जुड़ा हुआ है, इसीलिए विद्यालय के इस पोर्टल से संबंधित समस्त कार्य शाला दर्पण पोर्टल से संबंधित होते हैं। तो रजिस्ट्रेशन का काम करेंगे। सबसे पहले यहाँ से रजिस्ट्रेशन करेंगे तो इसमें से आप क्या हो, Indian resident, non resident, NRI हो तो यहाँ पर क्लिक करें। कंपनी यहाँ पर क्लिक करें। ऑर्गेनाइजेशन के लिए यहाँ पर, ऑर्गेनाइजेशन के स्कूल को रजिस्टर्ड नहीं करना है, आप अन्य कोई संस्था चला रहे हो तो उसको रजिस्ट्रेशन करना है। नाम लिखेंगे हम इंग्लिश में, और जैसे आपका नाम है इंग्लिश में लिखेंगे, ईमेल एड्रेस लिखेंगे, पैन नंबर लिखेंगे या आधार या पासपोर्ट जो भी है। तो यहाँ पैन नंबर लिखना उचित रहता है क्योंकि आपको income tax के अंदर एग्जाम्पशन चाहिए, इसलिए पैन नंबर मस्ट है ज़रूर दोस्तों, यहाँ पर पैन नंबर ही लिखने चाहिए अगर आप income tax में एग्जाम्पशन चाहते हो। आप मोबाइल नंबर लिखें और मोबाइल नंबर लिखने के बाद में आपका यहाँ पर ईमेल एड्रेस लिखा जाएगा दोबारा, और यहाँ पर आपका पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड बनाएंगे। पासवर्ड की जो पॉलिसी होगी वह क्या होगी, देखिए ईमेल को दोबारा कंफर्म करना, उसके पासवर्ड भी दो बार टाइप करना है कंफर्म के लिए। पासवर्ड के अंदर A B C at the rate one two three, यानी इसके अंदर एक तो कैपिटल लेटर, स्मॉल लेटर और स्पेशल करेक्टर और न्यूमेरल, ये सारे इसमें आएंगे। और फिर आपको कैप्चा लगाते हुए और कर लेना है रजिस्टर मी। जैसे ही रजिस्टर करोगे आपके पास एक प्रकार से मैसेज आएगा और उसमें यूज़र आईडी वगैरह आपको आ जाएगा। ठीक है, मैं ऑलरेडी रजिस्टर्ड हूँ तो मैं यहाँ पर दोस्तों जाऊँगा और जाने के बाद में यहाँ से मैं करता हूँ लॉगिन। जैसे ही लॉगिन करूँगा आपका रजिस्ट्रेशन हो गया, उसके बाद में लॉगिन करना है। लॉगिन में आपने जो ईमेल एड्रेस दिया है वो आपका यूज़र नेम होगा और पासवर्ड आपका आपने जो बनाया है वो पासवर्ड होगा। यहाँ पासवर्ड सेट होने के बाद और इसमें पुराने जो यूज़र्स हैं उनके लिए स्पेशल बताया गया है कि due to security updation on website all the passwords have reset.
प्लीज़ विजिट फॉरगेट पासवर्ड, यानी अगर आप पहले से बना रखें तो आपने यहाँ फॉरगेट पासवर्ड का यूज़ करके और आपको दोबारा से रीसेट करना है। जैसे ही फॉरगेट पासवर्ड पे करेंगे आपको इस प्रकार से यूज़र नेम के अंदर आपका ईमेल एड्रेस, पैन नंबर और आपने या आधार नंबर जो भी डाला है, कंफर्म पासवर्ड डाल के इसमें रीसेट हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो अब हम चलते हैं कि कैसे डोनेट करना है। तो जैसे ही आप सबसे पहले लॉगिन करेंगे, लॉगिन में इस टैब में जाएंगे, यहाँ पर आपको नीचे कैप्चा मिलेगा और यहाँ से लॉगिन हो जाए। जैसे ही लॉगिन होंगे आपका नाम, प्रोफाइल्स, यूज़र प्रोफाइल वगैरह आ जाएगी। अभी यूज़र प्रोफाइल अपडेट नहीं हो रही, इसको अपडेट भी आप कर सकते हो। यहाँ आपकी पूरी डिटेल आने के बाद में प्रोजेक्ट नीचे आ जाएंगे। अगर आपने पहले से कोई जिस प्रकार से किया हो इन पांचों प्रोजेक्ट में से, तो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा क्या क्या राशि आपने प्रोजेक्ट में की। तो डोनेट स्कूल जो है मैंने पहले जो पैसे डोनेट किए तो मैं यहाँ पर आ रहा है। आज मैं डोनेट करके दिखा रहा हूँ और आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप अगर डोनेट करना चाहते हो और सब्सक्राइबर, मेरे सब्सक्राइबर जितने भी या फिर न्यू न्यूअर हो आप, न्यू विजिटर हो, तो आप, मैं तो ये रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे स्कूल को डोनेट करें ताकि मैं इसका विकास का पैसा आपको विद्यालय में लगा सकूँ। और आपका मेरे व्हाट्सएप पे जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है वहाँ से क्लिक करके आप उस पर स्लिप भेज सकते हो और आपका नाम बाकायदा आ जाएगा। और अगर आप ज़्यादा राशि डोनेट करते हो स्कूल में तो आपका बाकायदा भामाशाह या दानदाता लिस्ट के अंदर नाम लिखवाया जाएगा। तो यहाँ से सबसे पहले स्कूल को चूज़ करेंगे। स्कूल का चूज़ करेंगे तो यहाँ पर आप स्कूल का नेम से सर्च कर लें। तो सबसे पहला काम, आप कौन सा स्कूल आपका, एलिमेंट्री या सेकेंडरी, तो यहाँ पर आपको सेकेंडरी स्कूल है, सेकेंडरी सेलेक्ट कर लेना है। फिर डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, तो डिस्ट्रिक्ट जैसे मेरे स्कूल का डिस्ट्रिक्ट जो है वो चूरू है, तो चूरू सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद ब्लॉक कौन सा है, ब्लॉक आपका जो भी है वो ब्लॉक सेलेक्ट करें। ब्लॉक सेलेक्ट करने के बाद में यहाँ पर आपको स्कूल सेलेक्ट कर लेना है। स्कूल में आपके स्कूल का आप नाम लिख सकते हो, जो जिस गांव में स्कूल है वो स्कूल आपका आ जाएगा। तो ये स्कूल है मेरा गवर्नमेंट सेकेंडरी स्कूल राजास, और इसका जो है two one three double three, ये आपका two one five double three, ये आपका कोड है। यहाँ पे क्लिक करें और क्लिक करने के बाद आप नीचे कितनी राशि इसमें कर रहे हो वो राशि यहाँ पर डाल दें। तो आप इसमें यहाँ जो राशि है वो आप दस रुपये से लेके और चाहे कितने रुपए है आप डोनेट कर सकते हो। तो यहाँ जो है वो छूट आपको एस सी के तहत मिलती है, जिस प्रकार से मैं फाइव हंड्रेड करना चाहता हूँ। अब इसमें ऑप्शन दिया गया कि वन टाइम करना चाहते हो या ये राशि मंथली करना चाहते हो या ईयरली। मंथली करोगे तो आपका जैसे ही आप सेट करोगे तो उसमें मंथली आ जाएगा। और यहाँ पर आपको लिखना है स्टेप थ्री में कि leave a note with your donations options maximum, यानी कि आप उस डोनेशन से संबंधित कुछ लिखें इसमें कि आप इस राशि को कहाँ पर किस तरह यूज़ करना है। जैसे मैंने लिखा स्कूल डेवलपमेंट, आप स्पेशल कोई प्रोजेक्ट पे भी लिख सकते हो या फिर स्कूल डेवलपमेंट पे लिखें और यहाँ आप सबमिट कर दें। जैसे आप सबमिट करेंगे तो ये आपको एक पेमेंट विंडो पे ले जाएगी अलग से, और पेमेंट विंडो पे आपको इस प्रकार से ऑप्शन दिखाई देने वाले हैं। तो यहाँ आप यहाँ से दोस्तों आप इसको सेलेक्ट कर लें। यहाँ पर एग्रीगेटर ऑप्शन जो आ रहा है इसमें इस प्रकार से ऑप्शन आएंगे दो, यहाँ एस बी I E पे और दूसरा आएगा बिल डेस्क का। तो जिस पे भी आप करना चाह रहे हो उसे आप कर सकते हो। जैसे एस बी I पे पे मैं करना चाह रहा हूँ, यहाँ जैसे करोगे तो यहाँ आपका पेमेंट डिटेल मांग लेगा। तो पेमेंट डिटेल के अंदर आप आपको कार्ड नंबर सबसे पहले और उसके बाद में उसकी मंथ, ईयर्स और सी वी we pin number, जो तीन पिन नंबर होते हैं लास्ट में जो लिखा होता है तीन अंक का, वो आपको यहाँ पर डालना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ से फिर आप पे कर सकते हो और यहाँ जीएसटी का दिया है, इस पर टिक मार्क कर सकते हो अगर जीएसटी क्लेम आप करना चाहते हो इस राशि का, और फिर आप इसको पे कर दें। जैसे ही आप पे करेंगे तो पे करने के बाद में ये डायरेक्ट इस प्रकार से जाएगा। यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। उस ओटीपी को जो आप कर रहे हो डायरेक्ट, जिस प्रकार से ये ओटीपी ऊपर आया है six four zero two three one, ये ओटीपी आपके मोबाइल पे आएगा। इसको आप करके मेक पेमेंट कर दें, चाहे आप उसको नेट बैंकिंग से भी कर सकते हो। तो इस प्रकार से आपका ये आ गया है, पेमेंट हो चुका है। पेमेंट होने के बाद में ये जो आपका है एक रिसिप्ट जो है आपका करेगा जनरेट। इस रिसीप्ट को, यानी कि ये रिसिप्ट आपके आगे टू गेट रिसीप्ट, इसको आप क्लिक करें और क्लिक करने के बाद में ये आपको ये डाउनलोड हो जाएगी। ये रिसीप्ट जो है आपकी एस सी जी के तहत आप जिसमें भी जहाँ भी अपनी कंपनी में काम कर रहे हो, चाहे आप स्कूल में काम कर रहे हो, तो ये राशि आप लगा सकते हो और इसके अंदर एग्जेम्पशन आपको मिल जाएगा, जो कि साफ साफ नीचे एस सी जी के तहत लिखा है, लेकिन इस राशि का फिफ्टी परसेंट आपको मिलेगा। ठीक है दोस्तों, ये काम पूरा हुआ। उसके बाद में दोबारा से आप Gyan Sankalp portal पे जाएँ और यहाँ से इस पर ओके बटन पे क्लिक करें। ये आप डायरेक्ट आ गए यहाँ पर। अब ये राशि आपकी यहाँ देखिए, जो राशि सौ रुपये थी वो छः सौ अस्सी हो चुकी है, दो ट्रांजैक्शन आपके हो चुके हैं। यहाँ से फिर अपन लॉग आउट हो जाते हैं और शाला दर्पण पे जो आपके प्रिंसिपल या हेडमास्टर है उसके पास ये राशि, उनके पास ये राशि जो है पहुँच जाएगी। अब दोस्तों जो आपने जो राशि की वो यहाँ पर शो हो जाएगी। जिस प्रकार से ये राशि शो हो रही है अभी फाइव हंड्रेड रुपीज़ मैंने डोनेट किए, तो ये आपको यहाँ पर रिसेंटली जो भी डोनर हैं लास्ट के वो यहाँ पर इस प्रकार से शो होते जाएंगे। इस साइड से भी आप देख सकते हो। अब दोस्तों अगर आप शाला दर्पण जयपुर पे, शाला दर्पण पे यानी कि शाला दर्पण लॉगिन स्कूल लॉगिन से आप अगर देखना चाहो तो ये राशि कहाँ पे आई है, तो आप जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे स्कूल टैब में जाएंगे। स्कूल टैब में जाने के बाद आपको इस प्रकार से ऑप्शन दिखाई देंगे। यहाँ पर दिखा कम्युनिटी एंगेजमेंट। कम्युनिटी एंगेजमेंट में आप यहाँ सबसे पहला ऑप्शन जो आपको दिखाई दे रहा है Gyan Sankalp portal वाला, ये डिटेल फॉर्म्स वाला, यहाँ आप देखिए तो जैसे यहाँ देखेंगे आपको थोड़ा ड्रैग करना, जैसे आपने ड्रैग किया यहाँ आपको ईयर सेलेक्ट करनी है और मंथ, तो year select, month select, special year month का देखना चाहो भले ही, नहीं तो आप ऑल पे सेलेक्ट करके और इसको गो बटन पे क्लिक करें। गो बटन पे क्लिक करने के बाद ये राशि आपके सामने अभी जो मैंने राशि डाली है वो राशि यहाँ पर ये, ये देखिए आप आ गई है। ठीक है दोस्तों, वो पहले की राशि जो डाली है वो यहाँ पर ऊपर दिखाई दे रही है। इस प्रकार से ये आपकी राशि यहाँ से स्कूल लॉगिन से हाथों हाथ दिखाई दे देगी और एस टी एम सी के अंदर ये पाँच से दस दिनों के अंदर ट्रांसफ़र हो जाती है और फिर आप इसका यूज़ कर सकते हो। अगर कोई साथी इससे पे यानी कि जी एस एस राजास जो मैंने आपको बताया इस स्कूल पे आप अगर डोनेट करना चाहो तो भले ही सहर्ष करें और मुझे बहुत खुशी होगी, लेकिन उसका स्क्रीनशॉट है जो भी आपकी रिसीट जनरेट होती है उसका मेरे व्हाट्सएप पे ज़रूर भेजें ताकि मैं उस नाम को प्रदर्शित कर सकूँ और मेरे इस अगले नेक्स्ट वीडियो के अंदर भी मैं इसको प्रदर्शित करूँगा। ठीक है दोस्तों, मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप डोनेट करते हो मेरे स्कूल में तो। ठीक है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर सबको करें। Thank you.